दोस्तों, लंबे 6 महीने क्रिकेट से दूर रहने के बाद आखिरकार महेंद्र सिंह dhoni प्रैक्टिस करते हुए दिखाई दिए हैं। हाल ही में एक खबर तेजी से वायरल हुआ कि बीसीसीआई द्वारा निकाला गया सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में महेंद्र सिंह dhoni का नाम नहीं है, तो क्या महेंद्र सिंह dhoni अब इंडिया टीम के लिए नहीं खेल पाएंगे? क्या उन्होंने इंडिया टीम से रिटायर हो चुके हैं? तो मैं आपको इस वीडियो में इस केस को लेकर पूरी जानकारी देने वाला हूँ। क्या होता है बीसीसीआई के सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट, क्यों महेंद्र सिंह dhoni का नाम नहीं है और सबसे बड़ी बात महेंद्र सिंह dhoni T20 world cup खेलेंगे या नहीं। तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, अंत तक जरूर देखिए। और अगर आप महेंद्र सिंह dhoni का फैन है तो ये वीडियो आपको काफी हद तक खुश करने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करें बीसीसीआई के सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के बारे में, तो हर साल बीसीसीआई नया सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट निकालता है और जिसको हम एक तरह के खिलाड़ियों के सैलरी चार्ट भी कह सकते हैं। और इस कॉन्ट्रैक्ट में 4 कैटेगरी देखने को मिलता है, यानी कि A+ category, A category, B category और सी कैटेगरी। जहां पर A+ category के खिलाड़ियों को 7 करोड़, ए वालों को 5 करोड़, बी वालों को 3 करोड़ और सी वालों को 1 करोड़ रुपए मिलता है। और इस कॉन्ट्रैक्ट में उन्हीं प्लेयर्स का नाम होता है जो पूरा साल इंडिया टीम के लिए खेल सकते हैं, ऐसा कॉन्फर्मेशन देते हैं। अब दोस्तों, dhoni फैंस को झटका तब लगा जब बीसीसीआई ने इस कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट से dhoni का नाम हटा दिए, यानी कि साफ तौर पे बोले तो महेंद्र सिंह dhoni इंडिया टीम के लिए खेलने के लिए पूरा साल तैयार नहीं है। और ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि वर्ल्ड कप 2019 के बाद से ही एमएसडी पूरी तरीके से इंडिया टीम से दूर है और लंबे 6-7 महीने इंडिया टीम द्वारा खेला गया कोई भी सीरीज में हिस्सा नहीं लिए थे। लेकिन खुशी की खबर यह है कि बीसीसीआई साफ तौर पर बता चुके हैं कि सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से नाम हटाने का मतलब ये नहीं होता है कि महेंद्र सिंह dhoni और इंडिया टीम के लिए नहीं खेल पाएंगे। टीम इंडिया के दरवाजे अभी भी इस खिलाड़ी के लिए खुला है। सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में नाम इसीलिए नहीं है क्योंकि लंबे टाइम से टीम इंडिया से दूर है। और सिर्फ इंडिया टीम के लिए छोटे मोटे मैच ही नहीं बल्कि एमएसडी चाहे तो Asia Cup 2020 और उसके बाद T20 world cup भी खेल सकते हैं। और उनके सामने अपने आप को साबित करने के लिए आईपीएल 2020 भी मौजूद है। तो अगर आईपीएल 2020 में अच्छा प्रदर्शन करते हैं तो आराम से एशिया कप और T20 world cup में अपना जगह बना सकते हैं। अब दोस्तों, बीसीसीआई के इस कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट निकालने के दूसरी दिन ही इतना महीना क्रिकेट से दूर रहने के बाद महेंद्र सिंह dhoni झारखंड में रांची टीम के साथ प्रैक्टिस करते हुए दिखाई दिए हैं और ये वीडियो काफी तेजी से वायरल भी हो चुका है। इसका मतलब साफ है कि महेंद्र सिंह dhoni क्रिकेट से दूरी नहीं बल्कि वापसी करने के लिए पूरी तरीके से अपने आप को तैयार कर रहे हैं। और एक और ट्विस्ट यहां पर आई कि बीसीसीआई ने खुद बयान दिया कि कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट निकालने से पहले बीसीसीआई महेंद्र सिंह dhoni के साथ इसको लेकर बातचीत कर चुकी थी और उसके बाद ही उनका नाम हटाए थे। तो अगर टीम इंडिया में वापसी करते हैं तो कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट में उनका नाम दोबारा शामिल कर लिया जाएगा। तो दोस्तों, महेंद्र सिंह dhoni आईपीएल 2020 में चेन्नई सुपर किंग्स के लिए कप्तानी करने वाले हैं। तो अगर उनसे अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला तो एशिया कप 2020 और T20 world cup में भी खेलते हुए दिखाई देने वाले हैं। तो दोस्तों, ये था महेंद्र सिंह dhoni और बीसीसीआई के सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट को लेकर पूरी जानकारी। ऐसा नहीं है कि कॉन्ट्रैक्ट में नाम नहीं है तो खिलाड़ी रिटायर ले चुके हैं, अपने परफॉर्मेंस के काबिलियत पर फिर से वापसी कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक मार दीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।